चाइना की अर्थव्यवस्था सारे ईस्ट एशिया से पिछड़ रही है। सोलोमन द्वीप ने अमेरिका के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। और Taiwan अब अपने हवाई क्षेत्र में चाइना की घुसपैठ को First Strike मानेगा। इस हफ्ते की China news हेडलाइंस। आपका स्वागत है, मैं chris chappell हूँ। यह एपिसोड सर्फशार्क द्वारा प्रायोजित है। जब भी आप ऑनलाइन जाते हैं, विशेष रूप से विवादास्पद विषयों को देखने के लिए, आपको अपनी पहचान की रक्षा के लिए सर्फशार्क जैसे वीपीएन का उपयोग करना चाहिए। यह चीन में एक सप्ताह तक चलने वाला राष्ट्रीय दिवस का अवकाश है, जिसका आमतौर पर बहुत सारे पर्यटन का मतलब होगा। लेकिन चीन की जीरो कोविड नीति के कारण यात्रा करने का यह अच्छा समय नहीं है। यूनान प्रांत का एक लोकप्रिय पर्यटन क्षेत्र इस सप्ताह अचानक बंद हो गया जब कोविड का प्रकोप दर्ज किया गया था और पर्यटकों का एक समूह स्थानीय हवाई अड्डे पर फंसे हुए थे और उन्हें जाने की अनुमति नहीं थी। जब उन्होंने विरोध करने की कोशिश की तभी बड़ी बंदूकें निकली। वस्तुत, ऐसा लगता है कि पुलिस चीनी नागरिकों पर बंदूक तान रही है, उन्हें कोविड से सुरक्षित रखने के लिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया और क्वारंटाइन कैंप में रखा गया। इसलिए आपको चीन में कभी भी वेकेशन पर नहीं जाना चाहिए। भयानक कोविड नीति की बात करें तो हमने कुछ हफ्ते पहले शिनजियांग के निवासियों के कोविड लॉकडाउन के तहत मरने की सूचना दी थी। खैर, उन सख्त लॉकडाउन को हटा लिया गया आखिरकार, लेकिन एक दिन में 38 नए मामलों की बदौलत अब निवासियों को झिंजियांग छोड़ने से रोका जा रहा है, ताकि चीन के अन्य हिस्सों में इस वायरस को फैलने से रोका जा सके। सभी आउटबाउंड ट्रेनें, अंतरप्रांतीय बसें और अधिकांश उड़ानें अगली सूचना तक निलंबित रहेंगी। झिंजियांग ने चीन में कुछ सबसे कठोर लॉकडाउन देखे हैं। यह चीन के अधिकांश जातीय उइगरों का घर है, जिनमें से कई मुस्लिम हैं। लेकिन दूसरी तरफ अपने घर में बंद होना अभी भी अधिकांश उइगरों के चेहरे के विकल्प से बेहतर है, एक एकाग्रता शिविर में बंद होना। और कोविड के लिए धन्यवाद, विश्व बैंक भविष्यवाणी कर रहा है कि इस साल चीन की अर्थव्यवस्था अच्छा प्रदर्शन नहीं करने वाली है। इसने पूर्वी एशिया के सकल घरेलू उत्पाद में कुल मिलाकर 5.3 प्रतिशत की वृद्धि की उम्मीद की थी, लेकिन चीन इस वर्ष केवल 2.8 प्रतिशत की दर से। यह 1990 के बाद पहली बार होगा जब चीन अपने एशियाई पड़ोसियों से पिछड़ गया है। विश्व बैंक चीन की शून्य कोविड नीति पर विकास के अंतर को दोष दे रहा है, जिसमें इस समय शून्य वायरस है, लेकिन पूरी अर्थव्यवस्था है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष केवल थोड़ा अधिक आशावादी था। इसने भविष्यवाणी की कि इस साल चीन की वृद्धि 3.3 प्रतिशत होगी।
एशियाई विकास बैंक ने भी यही भविष्यवाणी की थी। और हांगकांग में सरकार मांग कर रही है कि वहां के विदेशी राजनयिक अपने मिशन के लिए फ्लो प्लान उपलब्ध कराएं। इसलिए कोई भी दूतावास या वाणिज्य दूतावास चीन चाहता है कि उनका मानचित्रण किया जाए। अधिकारियों को फ्लो प्लान, किराए या बिक्री की शर्तों का विवरण, साथ ही लीज या बिक्री समझौते चाहिए। कर्मचारियों के घर के बारे में भी विवरण। मामले से परिचित लोगों के अनुसार चीन के विदेश मंत्रालय ने कर्मचारियों के भवन में जाने से पहले नए परिसर की जांच करने के लिए कहा है। सत्यापित। वैसे यह बग्ड कहने का एक नया तरीका है, क्योंकि वे मूर्ख नहीं हैं। राजनयिक चिंतित हैं कि बीजिंग जानकारी का उपयोग सुनने वाले उपकरणों को लगाने के लिए कर सकता है संपत्तियों पर। एक राजनयिक ने फाइनेंशियल टाइम्स को बताया कि बीजिंग राजनयिकों को असहज महसूस कराने के लिए ऐसा कर रहा है। अच्छा चीन, मुझे लगता है कि आप सफल हुए। और ब्रेक के बाद क्या सोलोमन द्वीप अमेरिका के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर करके चीन के साथ टूट गया? वापसी पर स्वागत है। हमने आपको पिछले सप्ताह बताया था कि सोलोमन द्वीप समूह ने अमेरिका के साथ साझेदारी की घोषणा पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया था। यह पिछले हफ्ते वाशिंगटन डीसी में आयोजित पहले यूएस पैसिफिक आइलैंड समिट का हिस्सा था। खैर, सोलोमन द्वीप समूह ने अपना विचार बदल दिया और घोषणा पर हस्ताक्षर किए। समझौते से चीन के अप्रत्यक्ष संदर्भों को हटा दिए जाने के बाद आपको याद होगा कि कुछ महीने पहले सोलोमन द्वीप ने चीन के साथ एक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। चीनी पुलिस ने सोलोमन द्वीप में पुलिस को प्रशिक्षण देना शुरू कर दिया है और प्रधानमंत्री ने कहा है कि वो विद्रोह से निपटने के लिए द्वीप पर अधिक स्थायी चीनी पुलिस उपस्थिति चाहते हैं। जैसा कि आप कल्पना कर सकते हैं, अमेरिका देश में चीन के प्रभाव को लेकर काफी चिंतित है। जब सोलोमन द्वीप ने कहा कि वो अमेरिका और अन्य प्रशांत द्वीप देशों के बीच समझौते पर हस्ताक्षर नहीं करेगा, तो ऐसा लग रहा था कि उसने अमेरिका पर चीन को चुना है। सोलोमन द्वीप के विदेश मंत्री ने कहा कि वे इस पर हस्ताक्षर करने से हिचकिचाते हैं कि कुछ संदर्भ थे जो देश को ऐसी स्थिति में डाल देते थे जहां उसे पक्ष चुनना होता था, और हम नहीं चाहते पक्ष, इसलिए सोलोमन द्वीप समूह ने नहीं चुनना चुना। काश मैं अपने जन्मदिन केक के साथ ऐसा कर पाता, तब मैं इसे खा सकता था और खा भी सकता था। लेकिन निश्चित रूप से इसका वास्तव में मतलब यह है कि सोलोमन द्वीप ने अमेरिका के ऊपर चीन को चुना है। उन्होंने समझौते पर हस्ताक्षर करने से पहले अमेरिका से चीन का संदर्भ लेने के लिए कहा। उस समझौते में व्यापार, प्राकृतिक आपदाएं और सतत विकास जैसी चीजें भी शामिल थीं। बाइडेन प्रशासन क्षेत्र में प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसने हाल ही में अगले 10 वर्षों में प्रशांत को नई सहायता में 810 डॉलर मिलियन का वचन दिया। इस क्षेत्र के हिस्से और विशेष रूप से सोलोमन द्वीप जल्दी से चीन के जनवादी गणराज्य का प्रशांत स्वायत्त क्षेत्र बन रहे हैं और पर्याप्त चीनी स्वायत्त क्षेत्र हैं जो हम कहेंगे इतने स्वायत्त नहीं हैं। और प्रशांत की बात कर रहे हैं, Taiwan का कहना है कि वो अब अपने हवाई क्षेत्र में चीनी उड़ानों को बीजिंग से पहली हड़ताल के रूप में मानेगा। चीन के विमान बार बार Taiwan के एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन में घुसे हैं।
और चीन के जहाजों और हवाई जहाजों ने Taiwan जलडमरूमध्य में मध्य रेखा को पार कर लिया है। चीन और Taiwan के बीच संघर्ष को रोकने के तरीके के रूप में अमेरिका द्वारा वर्षों पहले उस लाइन पर बातचीत की गई थी। लेकिन चीन अधिक से अधिक मध्य रेखा को पार कर रहा है। Taiwan ने अब तक जवाब दिया है, चेतावनियाँ जारी करके जेट विमानों को खंगालना और हवा रोधी मिसाइल सुरक्षा को सक्रिय करना। चीन ने अभी तक जो नहीं किया है वो वास्तव में Taiwan के हवाई क्षेत्र में प्रवेश करना है। और Taiwan चीन को चेतावनी दे रहा है कि वो ऐसा न करे। अब Taiwan के रक्षा मंत्री कहते हैं, पहले हड़ताल करो या नहीं, जब तक चीन का कोई विमान या पोत सीमा पार नहीं करता, हम उसे नष्ट कर देंगे। और ब्रेक के बाद यूएस में एक कॉलेज के छात्र द्वारा एक चीनी अरबपति पर मुकदमा चलाया जा रहा है। वापसी पर स्वागत है। अमेरिका में एक चीनी अरबपति ने यौन उत्पीड़न का मामला सुलझा लिया है। JD.com के संस्थापक रिचर्ड लियू पर 2018 में मिनेसोटा विश्वविद्यालय में 21 वर्षीय छात्रा के साथ बलात्कार करने का आरोप लगाया गया था। उसने पुलिस को इसकी सूचना दी और लियू को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन अगले दिन उसे छोड़ दिया गया। यह चीन में बड़ी खबर बन गई, जहां हाल के वर्षों में जाने माने पुरुषों के खिलाफ यौन दुराचार के दर्जनों आरोप सामने आए हैं, लेकिन हैशटैग मेटू आंदोलन को कुछ ही सफलता मिली है। अभियोजकों ने लियू के खिलाफ आरोप नहीं लगाने का फैसला किया, यह कहते हुए कि पर्याप्त सबूत नहीं थे। तो फिर महिला ने एक दीवानी मुकदमा दायर किया, हर्जाने में पचास हजार डॉलर की मांग की। लेकिन इस सप्ताह अदालत में पेश होने से ठीक पहले दोनों पक्षों ने एक समझौते की घोषणा की और कोई जानकारी नहीं दी। चीन में कार्यकर्ताओं ने एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर के रूप में समझौते की खबर का इलाज किया। छात्र के समर्थकों ने इसे सोशल मीडिया पोस्ट में एक ऐतिहासिक क्षण कहा। तो एक अमीर आदमी ने उसे भुगतान किया और वस्तुतः किसी अन्य परिणाम का सामना नहीं किया। नारीवाद के लिए मील का पत्थर और न्याय प्रणाली की बात कर रहे हैं। बीजिंग में एक पेफोन लगातार बज रहा है और यह शरारत करने वाले नहीं हैं। लियानिंग प्रांत के गॉड द्वीप के निवासी अपने शहर में प्रदूषण का विरोध करने का आह्वान कर रहे थे। शहर के वायु प्रदूषण का दस्तावेजीकरण करने वाली ऑनलाइन याचिकाओं और ब्लॉग पोस्टों को ऑनलाइन सेंसर द्वारा तुरंत हटा दिया गया और दर्जनों औपचारिक शिकायतों को अनदेखा कर दिया गया। इसलिए निवासियों ने बीजिंग में एक यादृच्छिक पे फोन कॉल करना शुरू कर दिया। उम्मीद है कि केंद्र सरकार को संदेश मिलेगा। ध्यान आकर्षित करने का यह तरीका थोड़ा प्रदर्शनकारी लग सकता है। और वो यह था, उन्हें यह विचार एक स्थानीय प्रदर्शन कलाकार से मिला। एनपीआर ने कॉल करने वालों में से एक से बात की और कुछ हफ्तों बाद कॉलर को स्थानीय पुलिस ने 24 घंटे के लिए हिरासत में लिया। रिहा होने के बाद उसने टिकटॉक पर एक स्वीकारोक्ति वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि उसके पहले के दावे सही नहीं थे। यहाँ निश्चित रूप से कुछ भी नहीं चल रहा है, कहने के लिए एक स्वीकारोक्ति वीडियो जैसा कुछ नहीं है।
विरोध शुरू होने के ठीक दो महीने बाद जब एनपीआर ने पिछले महीने पेफोन पर कॉल करने की कोशिश की तो फोन नहीं बजा। हालाँकि इस सब में सबसे बड़ा आश्चर्य यह है कि चीन के पास अभी भी पे फोन है। और यह एपिसोड सर्फशार्क द्वारा प्रायोजित है। जब आप ऑनलाइन होते हैं तो आप जो कुछ भी करते हैं उसे ट्रैक और लॉग किया जाता है, आपके द्वारा देखी जाने वाली वेबसाइटों और आपके इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा। और कई मामलों में आपकी सरकार द्वारा। सिर्फ एक सर्फशार्क खाते से आप जितने चाहें उतने डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसे अभी आजमाएं। सर्फशार्क के पास एक विशेष डील है जिसमें दो साल की योजना पर तिरासी प्रतिशत छूट और तीन अतिरिक्त महीने मुफ्त शामिल हैं। आप केवल दो डॉलर और इक्कीस सेंट प्रति माह के लिए अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। इसलिए Surfshark dot com slash uncensored पर जाएं और इस सौदे को सुरक्षित करने के लिए अनसेंसर्ड कोड का उपयोग करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। एक बार फिर मैं chris chappell हूं। देखने के लिए धन्यवाद।